चार, न्याय पर कौटिल्य के विचारों को संक्षेप में समझाइए। परिचय। समुचित न्याय प्रणाली को राज्य का प्राण समझता है और उसका विचार है कि जो राज्य अपनी प्रथा को न्याय प्रदान नहीं कर सकता, वह शीघ्र ही नष्ट हो जाता है। उसके अनुसार राज्य का उद्देश्य प्रजा के जीवन तथा संपत्ति की रक्षा करना तथा असामाजिक तत्वों एवं अव्यवस्था उत्पन्न करने वाले व्यक्तियों को दंडित करना है। कौटिल्य के न्याय संबंधी विचार। कौटिल्य के अनुसार न्यायाधीश की नियुक्ति। कौटिल्य ने अपने राजनीतिक दर्शन का आधार राजा को माना है। उनकी मान्यता एक योग्य, कर्तव्यपरायण तथा जन कल्याणकारी राजा की है। इसके बावजूद न्याय व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए वह न्यायाधीशों की नियुक्ति का पक्षधर था। उसकी मान्यता थी कि उच्चतर न्यायालय में तीन धर्मस्थ न्यायाधीश तथा तीन अमात्य होने चाहिए जो एक साथ बैठकर विवादों का निपटारा कर सके। इन न्यायाधीशों की नियुक्ति राजा के द्वारा की जाएगी। कौटिल्य ने अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र में चार स्थानों पर न्यायपालिका के गठन का सुझाव दिया। उसके द्वारा की गई न्यायपालिका की व्यवस्था इस प्रकार है। वन, जनपद संधि न्यायालय। यह वह न्यायालय था जो दो राज्यों या गांवों की सीमा पर स्थापित किया जाता था। यही कारण है कि इसे संधि न्यायालय भी कहा जाता है। टू, सण न्यायालय। कौटिल्य की न्यायपालिका की मुख्य इकाई थी। इसमें दस गांवों के केंद्र में स्थापित न्यायालय को संग्रहण न्यायालय कहा गया। थ्री, द्रोणमुख न्यायालय। यह कौटिल्य की न्याय व्यवस्था की एक अन्य महत्वपूर्ण इकाई थी। इसका क्षेत्र और अधिक व्यापक था। इसे 400 गांवों के केंद्र में स्थापित किया गया। इसका कर्म क्षेत्र संग्रहण न्यायालय से व्यापक था। फोर, कौटिल्य के स्थानीय न्यायालय। स्थानीय न्यायालय द्रोणमुख न्यायालय की अगली कड़ी था। इसका कार्य क्षेत्र द्रोणमुख न्यायालय से भी व्यापक था। इसमें 800 गांवों का समाहित कराया गया। यह 800 गांवों के केंद्र में स्थापित एक न्यायालय था। न्यायपालिका का वर्गीकरण। प्रकार। कौटिल्य ने विवाद के स्वरूप के आधार पर न्यायालयों को दो भागों में बांटा। वन, दीवानी अथवा धर्मस्थलीय या व्यवहार न्यायालय। दो, फौजदारी अथवा कष्टक शोधन न्यायालय। दीवानी अथवा धर्मस्थलीय या व्यवहार न्यायालय। धर्मस्थलीय न्यायालय वह न्यायालय है जो नागरिकों के परस्पर व्यवहार से उत्पन्न होने वाले विवादों का निपटारा करते हैं। इस तरह के विवादों को कौटिल्य ने व्यवहार की संज्ञा दी है। इसमें मुख्य रूप से संपत्ति, संविदा, उत्तराधिकार, विवाह, आरण, धरोहर, साझेदारी आदि संबंधित विवाद आते हैं।
फौजदारी अथवा कष्टकशोधन न्यायालय। कौटिल्य के अनुसार कष्टकशोधन न्यायालय वह से न्यायालय है जिनका उद्देश्य राज्य के कष्टक अथवा शत्रुओं को राज्य दूर रखना है। इसका मुख्य लक्ष्य राजा अथवा राज्य के विरुद्ध किए जाने वाले अपराधों पर विचार करना है। इसके अंतर्गत मुख्य रूप से प्रजा के प्रतिदिन के संपर्क के धोबी, जुलीर, रंगरेज, सुनार, वैद्य, नट आदि के द्वारा प्रजा के शोषण आदि के मामले आते हैं। इसमें कर्मचारियों के द्वारा प्रजा के उत्पीड़न के मामले भी आते हैं। कौटिल्य ने इन सभी अपराधों को कष्टक की श्रेणी में रखा है। इन अपराधों का पता लगाने के लिए गुप्तचरों की व्यवस्था पर बल दिया। कौटिल्य की न्याय व्यवस्था आधुनिक थी। कौटिल्य की संपूर्ण न्याय व्यवस्था आधुनिक है। वह न्याय की निष्पक्षता पर बहुत बल देता था। वह न्याय व्यवस्था के विकेंद्रीकरण का हिमायती था। उसने उच्चतर न्यायालय में तीन धर्मस्थ न्यायाधीश तथा तीन अमात्यों पर बल दिया तथा निर्णय सर्वसम्मति या बहुमत से करने पर बल दिया, जो कि आज के समय ज्यूरी बहुसदस्यीय न्यायिक पीठ के रूप में विद्यमान है। उन्होंने न्याय व्यवस्था को निष्पक्ष बनाने के लिए संपूर्ण प्रक्रिया, गवाही के लिखे जाने पर बल दिया। उसकी मान्यता थी कि न्याय प्रदान करने की व्यवस्था में लिंग तथा वर्ग के आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए। उसने न्यायाधीशों पर भी निगरानी पर बल दिया है। यह कार्य गुप्तचर विभाग को दिया गया। यदि न्यायाधीश नियमों की अनदेखी करता है तो उसे दंडित किया जाना चाहिए।